ये है Honor Play स्मार्टफोन जो 6 अगस्ट को इंडिया में लॉच होने वाला है और 6 अगस्ट को में पता चल जाएगा कि इस हैंसेट का प्राइजिंग क्या है वैसे ये जो हैंसेट है ये चाइना में तो लॉच हो चुका है और चाइना में इसकी प्राइजिंग तकरीबर 20,000 और ये है Honor Play स्मार्टफोन और जैसे कि मैंने खहा ये जो हैंसेट है 6 अगस्ट को इंडिया में लॉच हो देवाला है लेकिन मैं आपको इसकी अंबॉक्सिंग करके अभी बता देता हूँ तो ये है इसका बॉक्स पैक और इसे मैं खोल देता हूँ देखते हैं कि अंदर हम मेत्ल बॉड़ि है ये बहुत इन प्रीमियम किसम का स्मार्टफोन है फिलाल इसे मैं साइड में रख देता हूँ और देखते हैं कि इसके अलावा हमें बॉक्स में क्या क्या मिलता है तो यह जो ढबबा है इसे में खोल देता हूँ इसमें आपको एक सिलिकॉन केस मिलता है तो अब काफी brands ने यह जो case होता है, silicon case यह देना शुरू कर दिया है, इसमें भी आपको मिल जाता है, और यह है data cable, यह USB to USB type C data cable है, यह देखिए, box के अंदर आपको एक sim tray भी मिलता है, लेकिन कुछ कारण वर्ष मुझे यहाँ पर नहीं मिला, और जो अंतिम content है, वो है यह travel charger अभी जो travel charger है, इसकी rating है 9V, 2A, यह एक fast charger है, तो बस यह सारी चीज़े हैं, जो आपको box के अंदर मिलेगी, तो यह है Honor Play smartphone, जो जल्द ही इंडिया में लॉच होने वाला है, और जैसे कि मैंने कहा इसकी जो body है, यह metal की बनी हुई है, बहुत ही बड़ी आप बिल्ड और फि और इससे जो handset है, उसे एक अलग ही look मिलता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस handset में fingerprint sensor भी है पीछे की तरफ और पीछे की तरफ डूल कैमरा है, पीछे 16 megapixel और 2 megapixel के डूल कैमरा है, camera का जो module है थोड़ा सा भार की तरफ है, जैसा कि आप देख सकते हैं, overall जो handset की body है baby sharp edges नहीं है, पकड़ने में काफी comfortable है और slim भी है, screen पर 2.5D curved glass का उपयोग किया गया है, जिससे आपको एक अलग ही feel मिलता है, यह देखिए यहाँ पर, इस handset में वही same hardware का उपयोग किया गया है, जो honor 10 में किया गया है, चलिए मैं आपको buttons के बार में बता देता हूँ, यह की तरफ, यहाँ पर देख सकते हैं, यह है speaker out vent, यह है microphone, यह है USB type C port, और यह है audio jack, इस पर जो screen है, यह 6.3 inches का है, full HD plus resolution के साथ में, IPS LCD screen है, 19.5 is to 9 का aspect ratio है, EM UI run हो रहा है, जो Android audio based है, screen की quality वाके में काफी बढ़िया है, और देख सकते हैं, यहाँ पर आपको not style display भी मिलता है, iPhone में AI technology का उप्यों किया गया है, camera में भी AI का option दिया गया है, fingerprint sensor है, face unlock है, hardware के अगर बात करें, तो जैसा कि मैंने कहा है, इसमें वही सेम hardware का उप्यों किया गया है, जो Honor 10 में उप्यों किया गया है, मतलब कि इसमें Qureen 970 octa core processor का उप्यों किया गया है, और यह 970 chipset है, इसमे a special neural processing unit है, जो AI को handle करता है, इस headset की एक और खासियत यह है, कि इसमें GPU turbo technology का उप्यों किया गया है, और Honor के मताबित यह जो technology है, GPU turbo, यह जो gaming performance है, इसे काफी हद तक इंप्रूब करता है, साथ में battery life भी इंप्रूब हो जाती है, इसमें 4GB RAM है, 64GB internal storage space है, और 16MP का फ्रंट कैमरा है, और battery, 3750 mAh की, non-removable, इस headset का पूरा review मैं 6 तारी को लेकर आउंगा, जब यह handset है, officially announce हो जाएगा, तब हमें इसका price भी पता चल जाएगा, तो यह handset आपको कैसे लगा, इसके बारे में मुझे ज़रू बताइए, अगर आपको यह video पसंद आया, तो इसे like किजे, share किज और जो bell icon है, उसे भी enable कर दिजिए, और देखते रही है,